आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेश्चिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ विश्चिन में दिया हूँ है, if sin theta plus 7 cos theta equal to 5 तो 10 theta by 2 is the root of the equation यह अपने को निगाल देना, किस equation का root होगा नीचे 4 quadratic equation given है, तो ठीक है सबसे पहले मैं जानता हूँ, it's not sin theta and 10 theta हम कहा relation होता है, sin theta को लिख सकता हूँ है 2 10 theta by 2 upon 1 plus 10 square theta by 2, ठीक है so and जो cos theta है, उसको कहा लिख सकता हूँ, cos theta होता है 1 minus 10 square theta by 2 upon 1 plus 10 square theta by 2, ठीक है so इन दोनों की इसाब से अगर मैं यहाँ पर relation कहाँ, sin theta plus 7 cos theta plus 7 cos theta equal to दिया हूँ है 5 so अब देखिए, इसमें कहा है sin theta की बेलु मतलब 2 10 theta by 2 upon 1 plus 10 square theta by 2 plus 7 into 1 minus 10 square theta by 2 upon 1 plus 10 square theta by 2 equal to 5, ठीक है so यही 2 10 theta by 2 plus 7 minus 7 10 square theta by 2 equal to 5 plus 5 10 square theta by 2 ठीक है so यह क्या हो गए 5 plus 2 12 10 square theta by 2 यह हो गया minus के 2 10 theta by 2 ठीक है minus 2 equal to 0 तो यह क्या हो गए मेरे पास 2 से गए डिवाड़ कर दियो तो 6 10 square theta by 2 minus के 10 theta by 2 minus 1 equal to 0 अब देखिए यह यहाँ पर में क्या घठ लकता हूँ? यह हो गया 6 x square minus x minus 1 equal to 0 इसका मतलब यह हो गया इसका एक root है 10 theta by 2 हैंच तो यह ओवाली एक्येशन कौनसी हो गए 6 x square minus x minus equal to 0 तो कौनस अप्शन गरेक्ट हो गया? Option number 2 Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज जी डाउनलोट करे doubtnet आप यह WhatsApp कीज़े अपने doubts आच चारसो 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 पर